नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कोई समय था कि इंडिया डिफेंस प्रोडक्ट्स का सबसे बड़ा इंपोर्टर था और अभी इंडिया ने अपने Export को भी बढ़ाना शुरू कर दिया है और इसके लिए लक्ष्य भी रखा हुआ है फाइव बिलियन डॉलर का। और अब इंडिया ने इसके ऊपर आगे बढ़ना भी शुरू कर दिया है, स्पेशली जो ब्रह्मोस मिसाइल की डील हुई है। और डीआरडीओ का कहना है कि इस समय दुनिया में Surface To Air Missiles के इंटरेस्ट के अंदर कंट्रीज आगे आ रही हैं और इंडिया इसके ऊपर काम कर रहा है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, department of defence research and development secretary और साथ ही डीआरडीओ के चेयरमैन डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने कहा है कि दुनिया भर के देशों का इंटरेस्ट अब Surface To Air Missiles के अंदर बढ़ रहा है और हम ऐसे सिस्टम को डेवलप कर ही रहे हैं और इसका Export पोटेंशियल भी बहुत अच्छा है और इंडिया के लिए ये बहुत ही अच्छा होगा। उन्होंने स्पेसिफिकली भी कहा कि Surface To Air Missile जैसे कि आकाश है, इसके अलावा air to air missile Astra और anti tank missile radar torpedo है, जिनका इंटरेस्ट अन्य नेशंस के अंदर बढ़ रहा है। और ये सारी चीज़ें और इसके अलावा अन्य भी एडवांस टेक्नोलॉजीज इंडिया के अंदर डेवलप की जा रही हैं, आगे बढ़ रही हैं और इनका Export इंडिया को बहुत आगे ले जाएगा। और उन्होंने स्पेसिफिकली कहा कि अगले साल आप देखेंगे कि हम बहुत सी ऐसी चीज़ों का Export करेंगे जो इंडिजिनसली डेवलप की गई हैं। और दोस्तों, उनकी स्टेटमेंट उस समय पर आई है जब इंडिया ने एक डील साइन की है जो 375 मिलियन यूएस डॉलर की है, जो 290 किलोमीटर स्ट्राइक रेंज वाली ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को सप्लाई करने के लिए है और ये फिलीपींस के साथ में हुई है और इसके लिए हमें काफी लंबे समय से इंतजार था। और ये ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का पहला Export ऑर्डर है और ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। और ये मिसाइल इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में ऑलरेडी इंडक्ट की जा चुकी है और अब इसकी रेंज को भी बढ़ाया जा रहा है, जिसके कई टेस्ट हो चुके हैं। साथ ही इसके अंदर इंडियन कंटेंट बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, जिसके अंदर हम कामयाब होते जा रहे हैं। और उन्होंने कहा कि ये केवल एक शुरुआत है, अभी आने वाले समय में आप और भी Export ऑर्डर देखेंगे। और उन्होंने कहा कि ये हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के जो विजन है आत्मनिर्भर भारत, उसी के ऊपर आधारित है और हम एडवांस टेक्नोलॉजीज इंडिजिनसली डेवलप कर रहे हैं। पीएम मोदी ने हमारे लिए गोल रखे हैं कि बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजीज और सिस्टम को डेवलप किया जाए और बाद में इनका Export भी किया जा सके, तो उसी के ऊपर हम काम कर रहे हैं और इन सारी चीज़ों को डेवलप किया जा रहा है और इनका बहुत बड़ी पोटेंशियल है Export के लिए और इन्हें Export किया जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।